अभी हाल ही में साउथ की एक खुशी नाम से एक मूवी रिलीज़ हुई है। अभी थिएटर में तो अभी वो नहीं लगी हुई है। मैंने जब ये थिएटर में आई थी उसके एक या दो दिन बाद मैंने उसको मूवी को देखा था, लिख मैंने उसके बारे में रखा था, लेकिन फिर वही हर वीडियो में हमेशा एक ही बहाना कि टाइम नहीं मिला। फिलहाल अब टाइम है, सभी वीडियो सभी मूवीज़ के रिव्यू जो मैं वो कर रहा हूँ उनके वीडियोज़ में बना रहा हूँ। खैर, तो ये जब Kushi Movie आई थी उसके एक दो दिन बाद मैंने इस मूवी को देखा। कोई उम्मीदें नहीं थी मेरे को इस मूवी से, आ, बस ऐसे ही थिएटर में मैंने देखा इसकी लगी हुई है, बस इसको देखने के लिए मैं चला गया। कोई मैंने इसका ट्रेलर नहीं देखा था, सच में मैंने कोई ट्रेलर नहीं देखा था। तो अब इस मूवी की स्टोरी की बात कर लेते हैं। फिलहाल ये जो स्टोरी है, जो मूवी है, ये वो लगभग दो घंटे के आसपास है। और जो मैंने इसके बारे में पढ़ा आर्टिकल में कि एक अक्टूबर को शायद ये नेटफ्लिक्स के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आपको देखने को मिल जाएगी। खैर, जिन्होंने थिएटर में इसको देखने से मिस कर दिया हो और इस मूवी को देखना चाहते हो, जिनको ट्रेलर काफ़ी ज़्यादा पसंद आया हो, तो वो आप जो हैं इस मूवी को एक अक्टूबर को शायद नेटफ्लिक्स के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देख सकते हैं। अब आते हैं इसकी स्टोरी पर। जो इसकी स्टोरी को हमें देखने को मिलता है कि एक विप्लव नाम का एक लड़का है जो एक गवर्नमेंट जॉब करता है, बीएसएनएल के बीएसएनएल में गवर्नमेंट जॉब पे वो लगा हुआ है। अब वो जो है मतलब उसके पिता जो है वो एक साइंटिस्ट हैं और जो इनके पिता हैं मतलब विप्लव के जो पिता हैं वो बहुत बड़े नास्तिक हैं, और इतने बड़े नास्तिक हैं कि इवन उनके सामने कोई भगवान का नाम ले दे या पूजा पाठ कर ले तो उस इंसान को उससे नफरत हो जाती है। इस तरीके का वो एक साइंटिस्ट है इसके अंदर दिखाया गया है। भले ही साइंटिस्ट की जो वाइफ है वो खुद पूजा पाठ करती है, भगवान में यकीन रखती है, लेकिन ये साइंटिस्ट अपनी वाइफ से पता नहीं क्यों नहीं नफरत कर पाया। ये वाइफ का पंगा थोड़ा अलग हो जाता है। अब जो विप्लव है वो कश्मीर में जाता है, उसको एक लड़की से प्यार हो जाता है। अब कश्मीर में थोड़ा बहुत जो मुझे अच्छा लगा इन्होंने जो दिखाया कि एक्चुअल जो प्रॉब्लम है कश्मीर में, कैसे आतंकवाद जो है वहाँ पर पनप रहा है, तो इसको लेकर जो उन्होंने दिखाई है वो चीज़ मुझे अच्छी लगी। अब इसको एक लड़की जो प्यार होता है उसका नाम होता है आराध्या। अब आराध्या का जो परिवार जो दिखाया गया वो एकदम पूजा पाठ वाला दिखाया गया। जो उसके पिता हैं वो बहुत बड़े पुजारी हैं, वहाँ पर जो लोग हैं उनकी बातों को बहुत ध्यान से सुनते हैं, इस तरीके का उनको ज्ञाता दिखाया गया है। अब ये दो दो फैमिली, अब प्यार करने वाले तो आपस में प्यार कर बैठते हैं, अब ये जो दो फैमिली है वो कैसे एक दूसरे के नज़दीक आते हैं या फिर इनकी शादी को कैसे एक्सेप्ट करते हैं, ये जो स्टोरी है इसमें दिखाई गई है इस पूरी मूवी के अंदर। हाँ, मूवी में ये जब स्टार्टिंग में जो मूवी स्टार्ट हुई, मतलब ऑब्वियसली स्टार्ट ही होती है स्टार्टिंग में, तो खैर शुरुआत में तो मूवी मुझे थोड़ी सी डल लगी, इसलिए क्योंकि यार कोई मुझे एक तो स्टोरी नहीं पता थी क्या होने वाला है। एक जिस तरीके के डायलॉग जो आ रहे थे ना वो बिना सर पैर के मुझे लग रहे थे, कोई उसका मतलब नहीं बन रहा था। लेकिन जब धीरे धीरे स्टोरी आगे बढ़ती है तो पता चलता है एक आस्तिक है एक नास्तिक है, अब ये दोनों परिवार आपस में कैसे मिलेंगे, तो इसको लेकर एक एक्साइटमेंट तो मेरे अंदर हो गई थी यार, हाँ, कि क्या आर्ग्यू दिए जाएंगे इसके लास्ट में, कैसे सपोर्ट करने वाले, मतलब कौन जीतेगा कौन हारेगा, जो जीतेगा वो क्या बातें बोलेगा, क्या तर्क देगा, क्या लॉजिक सामने लेकर आएगा। ये चीज़ मैं देखना चाहता था कि इसकी एंड में हमें क्या देखने को मिलने वाला है। लेकिन जो एक एंडिंग हमें देखने को मिलती है तो जिस लेवल की एक्साइटमेंट थी, इंटरेस्ट था, वो बिल्कुल भी नहीं रहता, मतलब वो बिल्कुल शून्य हो जाता, मैं ऐसा कहूँगा।
कि इस मूवी में कोई भी ढंग का लॉजिक नहीं दिया गया, आर्ग्यू नहीं किया गया, कोई तर्क नहीं दिया गया, बस हाँ ठीक है भाई हमने मान लिया, आप बस जीत गए, ये सब चीज़ें, वो वाली फीलिंग आती है इसके लास्ट में। अब एक जो चीज़ मुझे इस मूवी में एक अच्छी चीज़ लगी कि पति पत्नी के बीच में जब लड़ाई होती है तो वो लड़ाई होने का मतलब ये नहीं कि अब बस हो गई लड़ाई, हम एक दूसरे की नहीं सुनेंगे और एक दूसरे से अलग होना ही यहाँ पर सबसे अच्छा वे है, एक दूसरे को डाइवोर्स कर देते हैं। तो वो चीज़ ना होकर एक दूसरे के मतलब बातों को समझना, अपनी जो प्रॉब्लम है उसको सुलझाना, जो लड़ाई हुई है बैठ कर बात करना, वो चीज़ जो देखने को मिलती है वो मुझे बहुत अच्छी लगी। शादी के बाद का जो इसमें कॉन्सेप्ट या फिर जो लाइफ दिखाई जाती है वो मुझे अच्छी लगी। जो यहाँ पर विप्लव है वो अपने पिता से कहता है कि आप अपनी वाइफ को आज तक नहीं छोड़ पाए, भले ही आप भले कितने बड़े नास्तिक हो, आपको नफरत हो भगवान से जो पूजा करता है, भगवान की जो पूजा करता है या भगवान को जो मानता है, बावजूद उसके कि जो आपकी वाइफ है वो भगवान में यकीन करती है और आज तक आप उसको नहीं छोड़ पाए, तो यही तो प्यार है। तो इस चीज़ को लेकर जो उन्होंने वो बातें बोली वो मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। हाँ, मूवी में जो गाने हैं वो मुझे कोई ख़ास नहीं लगे, लेकिन ये सब चीज़ें इसको मूवी को बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं बना देती हैं। जो मुझे एक जो मेन जो चीज़ मुझे देखनी थी, आर्ग्यूमेंट देखना था कि भाई यहाँ पर क्या आर्ग्यू दिया जाएगा, क्या लॉजिक यूज़ किया जाएगा, वो सब चीज़ें नहीं होती ना, तो एक तरीके से मुझे लगता है कि यार मूवी में बहुत ज़्यादा कमियाँ रह गई थी। एक तो इसका फर्स्ट हाफ कमज़ोर रहा, फिर लास्ट में कोई आर्ग्यू नहीं बनता, तो ये सारी चीज़ जो है इस मूवी को थोड़ा सा कम इंटरेस्टिंग बनाती हैं। तो देखो यार मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूँगा फोर आउट ऑफ टेन। आप लोगों को ये मूवी देखनी है तो जैसे मैंने कहा नेटफ्लिक्स के ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर ये मूवी रिलीज़ होने वाली है, तब जाकर आप इसको देख लेना। अगर आप लोगों ने मूवी देख ली है तो कमेंट सेक्शन ओपन है, आप अपने विचार रख सकते हैं इस मूवी के प्रति कि आपको ये मूवी कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।